नमस्कार दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल दी एक्टिव तरुन में मैं हूँ आपके दोस्त परुन और स्वागत करते हूं आज की एक और वीडियो में के SBI के तरसे एक नया NFO launch हो चुगा है सौल अक्टूबर से ये NFO अर्लेडी चल चुका है आज मैं आपके सामने इसका पूरा पूरा review लेकर हाजिर हों NFO क्यों अपने आम में खास है क्या आपको इसके इन्वेस्ट करना चाहिए और अगर आप सोच रहे हैं तो इस review के बाद आपका एक एक question का आपको answer मिलने वाला है साथ में ये कितने आपको returns देने वाला है ये भी आपको with proof में बताने वाला हूँ और आपको exact बताऊँगा कितने returns आपको मिलेंगे वीडियो को छोड़ के मच जाएगा बस तो ठीक है लुस्तों तो शुरू करते है आज की वीडियो को देखे जो NFO है उसका नाम है SBI Nifty India Conception Index Fund आपको याद होगा अभी पिछले महीने Axis Conception Fund आपको इसके साथ जुड़ा ही रहेगा अब बात करें भीया इसके NAV की यह launch हो चुगा है अब NFO इसको open है तो NAV जो मिलने वाला है वो मिलेगा आपको 10 रुपे allotment price पर अगर आप 16 October से 25 October के बीच में apply करते हैं तब ही आपको 10 रुपे मिलेगा नहीं तो आपको यह जो 25 October के बाद आप जो इसकी rate बढ़ चुगे होंगे उसके उपर आपको मिलने वाला है दूसरी बात opening date इसकी 16 October अल्रेड निकल चुगी है आज है 20 October और आप बचे हैं सिर्फ और सिर्फ 6 दिन इसके नहीं इन्वेस्ट करने के लिए 20, 21, 22, 23, 24, 25 बस शे दिन आक तक आप इसके नहीं इन्वेस्ट कर सकते हैं इन्वेस्ट करने के लिए आप को क्या करना होगा आपके पास DMATE अकौंट होगा अगर DMATE अकौंट नहीं है तो description लिंक भी आहुए है इंजलबन का उससे आप खोल सकते हैं वह भी बहुत ही अच्छा अकाउंट है तो आपको जो डिमेंट अकाउंट है उसके अंदर अनफो को सेक्षन होता है उसमें जाकर यह आपको शो हो रहा होगा वाप जाकर किलिक करेंगे तो बाइनाव का अप्शन होगा इन्वेस्ट नौ का अप्शन होगा आप कर सकते हैं है अप्श होगे कितने पैसे प्रिश करने हैं तो देखिये मिनिमम आप इसके अंदर लंगी प¥ आप इसके अंदर लंब सम कर सकते हैं, SIP के लिए 500 रुपे मिनिमम है, SIP अगर आप करना चाहते हैं, SIP वाले क्लिक किजिएगा, date select किजिएगा, उसके बाद initial एक amount आपके पास से कटेगी 500 रुपे या 1000 रुपे, जितने 1000 की भी आप SIP करेंगे, उतना आपके पास से कटेगा, और next day कर, जो next month में, जो date आईगी, उसके उपर हर महीने, उसी date पर, आपका जो SIP है, वो deduction होना चालूग हो जाए, बात करेंगे इसके exit load की, तो देखें, सबसे पहली बात, यह एक open ended fund है, आप इसे में कभी भी entry कर सकते हैं, कभी भी exit करें, किसी भी तरीकी, डोक टोक, उस तरीकी से नहीं है, बस आपको एक charge देना होगा, अगर आप exit करते हैं, तो 0.25%, वो भी आपका 2 तिन महिने के लिए होगा, इस टार्टिंग में, उसके बाद वो बिलकुल फिरी होने वाला है, 0.25% है, तो मेरे खाल से महिना बर के लिए होगा, मुश्किल मुश्किल के लिए, उसके बाद जो इसका exit load रहने वाला है, वो 0% रहने वाला है, अगर आप कोई भी मेरा भाई बात मुझसे पूछी, इसका expense ratio को तना होने वाला है, तो देखो, मैं आपको 80% में sure हूँ, इसका जो expense ratio है, वो 0.30% के नीचे रहेगा, 0.30% के नीचे रहेगा, इससे ज्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि index fund है, इसलिए, अब मैंने देखी, इत सबसे और जरूरी section जो है, उससे ज्यादा जरूरी, वो यह है, कि इसका index क्या है, इसकी past performance जोती index की वो कैसी है, या कोई दूसरा fund था, उसकी कैसी performance रही, और आने वारे समय में, इस fund के अंदर आपको invest करके फायदा होगा, या नहीं होगा, तो चलिए उसकी बात करते हैं, सबसे बहली बात, मैं जो reference ले रहा हूँ, वो ले रहा हूँ, SBI काई एक दूसरा consumption fund है, एक्चल में consumption fund नहीं है, वो ETF है, आपको नाम बताता हूँ, उसका नाम क्या है, SBI की तरफ से ना, already इनका ETF चल गया है, जिसका नाम है SBI Nifty Conception ETF, मतलब यह जो आपका mutual fund इनोंने लांच किया है, इसका ETF और लेड़ी 2-3 साल से चल रहा है, 2021 में launch हुआ था, और जुलाई 2021 में launch हुआ था, और तप से आज तक, इसने पता है कितने return निकाल के दिये, 22.34% के return निकाल के दिये है, इसके, जो 22.34% के, जो इसका ETF चल रहा है, जो ETF है same to same, मैं बिलकुल यह यह तर निक stocks होंगे, लेकिन, काफी हथा stocks न, 80% stock match होंगो, तो उसने दिया है करीबन, करीबन, 22.34, 22% return दिया आपको, तो अगर, माली जी, 81% कम भी return हो गया, तो भी आपको अराम से 20-21% return निकाल के, पकी बात है, expense ratio भी कोई ज्यादा नहीं है, 0.30% से कम रहने है, exit load mean आके विलाबर है तो उस तरीके से कोई problem आने वाली आपको है नहीं, अगर आप मुझसे पूछेंगी कि भाया, इसके अंदर stocks कौन कौन से है, तो दीखें, मैं आपको stocks के बारे में भी बता जेता हूँ, जिससे कि आपकी पूरी, जो आपका questions है, उसका solution हो जाए, consumption कौन कौन से है, सबसे पह उप्योग कर रहे हैं, उसे consume कर रहे हैं, तो हमारा consumption sector में आता है, जैसे आपको companies का मैं example लेके बताता हूँ, ITC, consumer staples sector ही company है, क्या बनाती है आपको पता है, वो भी एक इसका stock है, consumption sector ही company है, आगे चलते है भारती एटल, अब आप पूछेंगे, भारती एटल जो है, वो तो consumption company है नहीं, बहुत सारे भाई होगी, 80% भाई होगा यही question होगा, लेकिन आप समझेए, भारती एटल किस तरही है काम करते हैं, भारती एटल काम है, आपको जो services है, वो देती है, जिसका आप इस्तमाल करते हो, भारती एटल एक sector में काम तो करते हैं, लेकिन अगर मैं telecom sector की करूँ, तो भाई, वो आपको क्या services दे रही है, आप उनकी internet services यूज कर रहे हो, consume कर रहे हो, हम उनकी data services यूज कर रहे है, है ना, उनकी जो telephone की services है, दूथरी चीजिए, उनको consume कर रहे है, तो वो भी हमारी consumption companies हो गई, वो इसका stock है, आगे चलते हैं, महिंदरा, अब आप कह जो की, Zomato, Trend, Titan, Asianpaint, Bajajato, Nestle, Interglobe, Aviation, Tata Power, Tata Consumer, Avenue, Supermarts, Britannia, Hero, Motocop, तो देखिए, ये सारे के सारे, जितने भी बड़े brands हैं, ये सारे के सारे, इस कह करते हैं, जो Mitchell Fund है, इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं, अपने आप में, जितने भी मैंने stocks का नाम लिया, वो अपने जितने बड़े-बड़े brand, इसके अंदर शुमार है, जिस्टिन है, तो पैसा बिलकुल सुरक्षित रहेगा, returns मैंने आपको बदाई दिया, reference दे दिया, ये पिछले 2-3 साल में, इसने इतने परसेंट का return दिया है, तो मैं कहरा हूं, आपको 20% का minimum return दे गई है, बुरी condition भी है, अगर कम return भी दे रहा है, तो भी 20% का return दे देगा, क्या बुराई है, 20 ने देगा, 19 देगा, क्या ही बुराई है, क्योंकि FD से तो अच्छा है ये ना, 6% return मिलते है FD के अंदर, उससे तो करीबन धाई-3 ज्याद है ये ना, मैं कहरा हूं, बहुत ही बुरी condition आती है, ब बुरी से बुरी condition की बात करों, जब market बिल्कुल लीचे जाती है, जब सब कुछ डाउन होता है, तब भी ये consumption sector जो होता है, ये आपका positive में आता है, क्योंकि ये ऐसी चीज़िया है, जो की हमेशन होती रहती है, तो इसलिए ना, sector से जल्ले गिरता नहीं है, ठीक है, और सब multiple sectors हैं, multiple companies हैं, और सारे के सारे brands है, तो ये मैं समझेगा, sector wise company, sector wise ये आपका fund है, ये आपका multiple sectors के इंवेस्टमेंट है, तो पैसा जल्द हिले गाने, एक sector डूप भी जाता है, लीचे बरबाद भी हो रहा है, तो भी दूसरे sectors को समाल लेगा, तो दोस्तों, इस तरीके का इस अच्छा fund बनाना चाते हैं, देखें, अगर आप नए है market मेरे अच्छा fund बनाना चाते हैं, सबस्य अच्छा तरीका यही है, कि आप हमारी advice ले सकते हैं, हमारी consultancy ले सकते हैं, मैं आपका portfolio बना दूँगा, जितने करोड का आप चाहेंगे, उतने करोड का, उतने साल के लि पुड़ा fund modify करके आपको मैं भेज दूँगा, उसके भी charges है, मात 999 रूपे, ठीक है, तो contact करने के लिए वार्सार नूमर दिया हुआ, वार्सार नूमर पर हम उससे बात के लिए जेगा, साथ में Gmail पर भी contact कर सकते हैं, ठीक, तो आज के लिए जाहें दोस्तों,